आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हमारे देश में अब डेली तीन लाख के ऊपर कोरोना केस आ रहे हैं। और आप लोग ये भी देख रहे होंगे कि आपने देखा होगा कि दो हज़ार के करीब आपकी डेली मौत भी हो रही है हमारे देश में। और आपने देखा है कि कोरोना से ज़्यादा आपने ये भी देख लिया होगा कि Oxygen की कमी के कारण भी लोगों की डेथ हो रही है। तो इस पर आप देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी की, लेकिन जो हाई कोर्ट ने टिप्पणी की वो ज़रूर आपको पढ़ना चाहिए और उस बात को समझना चाहिए कि वो किस तरफ क्या कह रहा है। और आप जानते हैं कि हर राज्य में आपका हाई कोर्ट होता है। आर्टिकल आप देखते हैं दो सौ चौदह आपने सुना होगा टू वन फोर में, और इसमें लिखा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय यानी कि अपना हाई कोर्ट होगा। आपके जिस भी राज्य में रहते हैं उसमें एक हाई कोर्ट होता है, ठीक है। इसने कहा है कि अस्पतालों को Oxygen सुनिश्चित करे केंद्र। और आप जानते हैं कि सब जानते हैं कि देश को भगवान चला रहे हैं, हाई कोर्ट ने कहा है, ठीक है। ये किसने कहा है? दिल्ली हाई कोर्ट ने। यानी कि इनका कहने का सीधा सा मतलब है कि भगवान भरोसे चल रहा है देश हमारा, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि पहली जब लहर आई हुई थी उसके बाद आपको काफी टाइम मिला हुआ था। आप चाहते तो आप स्वास्थ्य व्यवस्था को, अस्पतालों को ठीक कर सकते थे, Oxygen का भंडार कर सकते थे, आप लोग वैक्सीन का उत्पादन बढ़ा सकते थे, लेकिन हम लोगों ने कुछ भी नहीं किया। वही हाल है कि हम किसी रोड पर, आप लोग किसी सड़क पर चल रहे हैं, एक बार हमारी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है, एक गड्ढा है सामने, लेकिन हम उस गड्ढे को नज़रअंदाज कर देते हैं और जब भी हम उस सड़क से गुजरते हैं हर बार उस सड़क में जिस उस गड्ढे में गिर जाते हैं। यानी कि हम कुछ सीख नहीं ले रहे हैं, हम बार-बार उन्हीं गलतियों को दोहराते जा रहे हैं। तो वही हमारी सरकारों के द्वारा किया जा रहा है। आपने देखा होगा कि जब एक टाइम, बहुत लंबा टाइम मिला था तो हम लोगों ने मस्ती में निकाल दिया, और उसमें देखिए सरकारें भी उतनी जिम्मेदार हैं, उतने ही नागरिक जिम्मेदार हैं। आपने देखा होगा कि चुनाव की भीड़ में कितनी जनसंख्या एक तरह से भीड़ इकट्ठी हुई, और आपने ये भी देखा होगा कि कोई भी सेफ्टी नहीं, मास्क मास्क कोई नहीं लगाए हुए है। तो आज आप देख रहे हैं कि परिणाम क्या है। आज ये हालत है कि आप समझिए कि बेड मिलना मुश्किल हो गया है, और गरीबों की इसमें जिसकी आर्थिक स्थिति खराब है उसकी क्या स्थिति है, ये दुनिया जग जाहिर है।
तो अभी भी अगर आप ठीक-ठाक स्थिति में हैं तो अपनी सेफ्टी रखिए और अपने परिवार की। कोई नेता आपके कितने भी अच्छे संबंध हो किसी भी नेता से, कोई आपकी मदद के लिए नहीं आ रहा है। आप लोग कई वीडियो वायरल भी हो रहे हैं, उसमें भी आप लोग देख रहे होंगे कि क्या स्थिति बनी हुई है। तो इसमें इसने दिल्ली हाईकोर्ट ने गुरुवार को कहा है कि राष्ट्रीय राजधानी में कोविड-19 संबंधी, संबंधी स्थिति गंभीर हो गई है और कई अस्पतालों में Oxygen खत्म हो रही है। और याद रखिए, सभी राज्यों में यही स्थिति बनी हुई है। कोई ये ना सोचे कि हमारे राज्य में ठीक है स्थिति, सबके लगभग यही स्थिति बनी हुई है। दिल्ली की हो, फिर चाहे आपकी महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, फिर चाहे आपका मध्य प्रदेश हो, बिहार हो, फिर चाहे जहां चुनाव हो रहा है वहां भी आप लोग देख लीजिए, ठीक है। और इसमें इसने केंद्र को निर्देश दिया है कि वह सुनिश्चित करे कि शहर को आवंटन आदेश के अनुरूप निर्बाध रूप से Oxygen की आपूर्ति हो। और आप समझिए, Oxygen वही है जो हमें फ्री में मिलती है पेड़ों के द्वारा, और हम लोग फिर भी पेड़ों को काटते जा रहे हैं, काटते जा रहे हैं। न्यायमूर्ति विपिन सांघी और न्यायमूर्ति रेखा पल्ली के पीठ ने कहा है कि हम सब जानते हैं कि जानते, जानते हैं कि इस देश को भगवान चला रहे हैं। पीठ का मत था कि Oxygen के परिवहन में आने वाली हर बाधा को हटाया जाना चाहिए और इसे आप समझ सकते हैं कि आसानी से हटाया भी जा सकता है, लेकिन फिर भी हम लोग देख रहे हैं कि क्या स्थिति, क्या परिस्थिति बनी हुई है। इसमें इसने कहा है कि सरकार यदि चाहे तो वह कुछ भी कर सकती है, यहाँ तक कि आकाश और जमीन को भी एक कर सकती है। और आप सभी जानते भी हैं कि आराम से कर सकती है। बहुत संसाधन है सरकार के पास, बहुत कुछ है सरकार के पास, लेकिन सरकार के आप समझिए कि एक तरह से सरकार उसका दुरुपयोग करती है, राज्य सरकार हो या फिर आप समझिए चाहे आपका केंद्र सरकार हो, ठीक है। और पीठ ने मामले में सुनवाई के दौरान दोपहर दो बजे से शुरू की थी और जो शाम छह बज के चालीस बजे तक चली है। और आपको एक और बात बता दूं कि आप समझ सकते हैं कि सरकारों के अभी कुछ ही दिन पहले सुप्रीम कोर्ट आपके उच्च न्यायालय ने यह भी कहा था कि सरकारों के सरकार ये समझ लें कि इंसान, आम इंसान की ज़िंदगी कितनी ज़रूरी है, लेकिन आप देख रहे होंगे कि नेताओं के लिए, सरकारों के लिए आपकी आम आदमी की ज़िंदगी ज़रूरी नहीं समझ रहे हैं वो लोग। अदालत ने कहा है कि आपदा प्रबंधन अधिनियम के तहत जारी आदेश के दायरे में आने वाले सभी संबंधित अधिकारी केंद्र के इस आदेश का कड़ा अनुपालन सुनिश्चित करें और चिकित्सीय Oxygen सहित व्यक्तियों तथा सामान के अंतर्राष्ट्रीय और राज्य के भीतर आवागमन पर कोई रोक ना हो। ठीक है, और आप समझ सकते हैं कि क्या पीठ ने कहा है कि सरकार यदि चाहे तो वह कुछ भी कर सकती है, यहाँ तक कि आकाश और जमीन को भी एक कर सकती है। और दिल्ली में स्थिति गंभीर बनी हुई है और कई अस्पतालों के पास या तो पर्याप्त Oxygen नहीं है या फिर उसके पास जितनी Oxygen है वह ज़्यादा देर तक नहीं चलेगी। ये भी आप लोग देख रहे होंगे। और आप समझिए कि हम लोगों ने एक तरह से जो आपकी वैक्सीन थी उसका भी काफ़ी आप समझ सकते हैं कि बाहरी देशों को भी दिया है। आपको पहले देखिए, बाहरी देशों से संबंध बनाने के लिए एक उपाय हो सकता है, लेकिन आप समझिए कि हमारे ही देश में हम जन, जनसंख्या मर रही हो, हमारे ही लोग मर रहे हो और हम दूसरे की मदद करें, ये तो मुझे लगता है कि नाइंसाफ है, ये कोई इंसाफ ही नहीं है। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और उसने स्पष्ट किया है कि आदेश का पालन ना करने को गंभीरता से लिया जाएगा, क्योंकि इसका परिणाम बड़े स्तर पर जनहानि के रूप में निकलेगा और आदेश का अनुपालन ना करने पर आपराधिक कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। अदालत ने केंद्र को निर्देश दिया कि वह सुनिश्चित करे कि शहरों को आवंटन आदेश के अनुरूप Oxygen की आपूर्ति हो, हो। और पीठ ने कहा है कि हरियाणा जैसे दूसरे राज्यों के संयंत्रों ने से दिल्ली को Oxygen आवंटन के केंद्र के फैसले का स्थानीय प्रशासन द्वारा सम्मान नहीं किया जा रहा है और इसे तत्काल सुलझाने की जरूरत है, क्योंकि आपने देखा है कि कई हरियाणा में कई नेता रोक भी रहे हैं Oxygen सिलेंडर को दिल्ली में से आने से, दिल्ली में ना आए। ठीक है, यानी कि आप समझ सकते हैं कि दूसरी दिल्ली में आप जानते हैं कि दूसरी पार्टी की सरकार है और हरियाणा में आप जानते हैं कि दूसरी पार्टी की सरकार है, तो इसी समय उनकी भी रंजिशें, उनकी भी दुश्मनी उभर के आ रही है। ऐसा नहीं कि इस समय आप सोचिए कितनी भयंकर आपदा खड़ी हुई है, तो कम से कम उससे मिलकर लड़ा जाए, ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। आप देख रहे हैं कि केंद्र भी अपनी दुश्मनी काफी भंजा लेता है एक तरह से, और शायद मुझे लगता है कि इस शब्द का आप लोगों को फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर हाईकोर्ट ने इस बात को कहा है कि भगवान भरोसे चल रहा है देश, तो नेताओं की उन्होंने एक तरह से पोल खोल के रख दी है। आप इतना समझ लीजिए इससे, और आप समझिए नेता आपके लिए आए ही कब है, और देखते रहिए आप लोग आगे क्या होता है। अदालत ने केंद्र को निर्देश दिया कि वह Oxygen ला रहे वाहनों को पर्याप्त सुरक्षा उपलब्ध कराए और इसके लिए निर्धारित गलियारा बनाया जाए। और केंद्र ने अदालत को सूचित किया है कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को आदेश जारी किया है कि राज्यों के बीच चिकित्सीय Oxygen, Oxygen के परिवहन पर कोई प्रतिबंध नहीं लगाया जाना चाहिए और परिवहन अधिकारियों को तदनुसार निर्देश दिया जा, जाएगा कि वे Oxygen आपूर्ति में लगे वाहनों का निर्बाध अंतर्राज्यीय आवागमन सुनिश्चित करें। और आपने देखा होगा, कल मैंने देखा वीडियो, परसों क्या है कि किसी के द्वारा कहा गया है कि जो किसान आंदोलन चल रहा है वो लोग Oxygen सिलेंडर को नहीं निकलने दे रहे हैं। मैं कल खुद देख रहा था एक वीडियो, उसमें देख रहा था कि केंद्र मतलब जो भी Oxygen सिलेंडर आ रहे हैं, जो आपकी जो स्वास्थ्य विभाग की गाड़ियां आ रही हैं, किसान उन्हें खुद ले जा रहे हैं। पुलिस, आप समझिए कि पुलिस उन्हें दूसरा रास्ता दे रही है कि यहाँ से जाइए, यहाँ से, मतलब किसानों की और उनकी एक तरह से झड़प हो, लेकिन किसान खुद मदद कर रहे हैं। आप सभी देख रहे होंगे कि किसान मजदूरों की भी मदद कर रहे हैं जो दिल्ली से लौट रहे हैं, उन्हें खाना भी खिला रहे हैं, लंगर भी चला रहे हैं। आप समझिए कि इसमें, इस आपदा में, इस आप समझ सकते हैं कि विकट परिस्थिति में भी सरकारें बाज नहीं आ रही हैं, नेता नहीं सुधरने का नाम ले रहे हैं, उन्हें अभी दुश्मनी भजानी है अपनी। अदालत ने यह भी टिप्पणी की कि उस वक्त की जब दिल्ली सरकार ने उसे बताया कि हरियाणा के पानीपत से होने वाली Oxygen की आपूर्ति को वहां की स्थानीय पुलिस अनुमति नहीं दे रही है। और दिल्ली सरकार ने अदालत को यह भी बताया है कि उत्तर प्रदेश के कुछ संयंत्रों से भी Oxygen को लेकर नहीं आने दिया गया है। और आप समझ सकते हैं कि पुलिस कितनी, कई जगह तो पुलिस अच्छा काम कर रही है, लेकिन दूसरी जगह आप देख रहे होंगे कि पुलिस एक तरह से अपनी जितनी गिर सकती थी उतनी गिर चुकी है। और आप समझ सकते हैं कितना वसूला जा रहा है, एक तरह से जुर्माना लगाया जा रहा है। और मैं कहता हूं कि इसी तरह का जुर्माना तो उन हॉस्पिटलों पर, उन नेताओं पर लगाना चाहिए जो एक तरह से स्वास्थ्य व्यवस्था नहीं उपलब्ध करवा पा रहे हैं। हमारी सरकार पर भी हम लग, मुझे लगता है कि जुर्माना लगना चाहिए, समझ रहे हैं आप लोग। तो ये कहा है आपके हाई कोर्ट ने। मुझे लगता है कुछ लोगों के लिए ये शब्द केवल शब्द होंगे, और जो समझने वाले होंगे, जो जानते होंगे, जो हाई कोर्ट के बारे में समझते होंगे, वो काफ़ी इसको समझ गए होंगे। फिर चाहे वो किसी भी पार्टी के नेता हो, सबके बारे में एक तरह से पोल खोल के रख दी है। ठीक है।